एवरीवन, आप जुड़ गए हैं मेरे साथ, यानी कि लेखराज प्रजापत। देखिए, आज हम शुरू करने जा रहे हैं Thermodynamics से। Thermodynamics का एक बहुत ही बेसिक टॉपिक है कार्नो इंजन। तो देखिए, हम इसकी शुरुआत करते हैं। सबसे पहले जानते हैं कि इसकी कल्पना किसने की थी। देखिए, ये एक सैद्धांतिक इंजन है, ऐसा रियल इंजन ऐसा पॉसिबल नहीं है। तो सादी कार्नो ने सन 1824 में एक ऐसे इंजन की कल्पना की थी जो कि सोर्स से हीट लेकर उसके पूरी हीट को बिना एनर्जी लॉस के उसे वर्क डन में चेंज कर दे, यानी कि पूरे के पूरी ऊर्जा को कार्य में परिवर्तित कर दे, उसमें बिना किसी लॉस के। ऐसे इंजन की कल्पना सादी कार्नो ने सन 1824 में की थी। वास्तव में सादी कार्नो यह जानना चाहते थे कि क्या कोई ऐसा इंजन बनाना पॉसिबल है जो 100% एफिशिएंट हो। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि Carnot's cycle एक प्रकार का साइक्लिक प्रोसेस होता है। तो देखिए, हम सभी जानते हैं कि साइक्लिक प्रोसेस में कोई वर्किंग सब्सटेंस किसी इनिशियल स्टेट से होकर कि बहुत सारी प्रोसेस से गुजरता है और फाइनली वो अपनी इनिशियल स्टेट में ही वापस लौट आता है। तो इस प्रकार की प्रोसेस को हम साइक्लिक प्रोसेस के नाम से जानते हैं। चूँकि हम यहाँ पर कार्नो इंजन पढ़ रहे हैं तो कार्नो इंजन भी एक प्रकार का साइक्लिक प्रोसेस ही होता है उसमें भी, इसीलिए इसके साइक्लिक प्रोसेस को एक दूसरा नाम दे दिया गया जिसे बोला जाता है Carnot's cycle. अब हम उससे पहले हम जिससे कार्नो इंजन स्टार्ट करें उससे पहले हम एक बार हल्का सा हीट इंजन के बारे में पढ़ लेते हैं। तो देखिए, हमारे पास में कोई भी हीट इंजन होता है उसमें मेनली चार पार्ट होते हैं। हमारे पास में एक होता है हीट सोर्स। हीट सोर्स एक ऐसा पार्ट होता है हमारे इंजन का जिसका टेम्परेचर सबसे अधिक होता है और उसकी हीट कैपेसिटी भी इन्फानाइट होती है। देखिए दोस्तों, यहाँ पर हीट कैपेसिटी इन्फानाइट होने से मतलब है कि अगर उससे थोड़ी बहुत ऊष्मा अगर कार्यकारी पदार्थ ले लेता है तो उस ऊष्मा स्रोत के तापमान में कोई भी गिरावट नहीं होती है, कमी नहीं होती है, यानी कि उस, उसकी ऊष्माधारिता अनंत होती है। उसी प्रकार हमारे पास में दूसरा पार्ट होता है इंजन का, वो होता है हीट सिंक। तो देखिए, जैसा कि हमने हीट सोर्स में पढ़ा कि हीट सोर्स हीट इंजन का सबसे अधिकतम ताप वाला पार्ट होता है, उसी प्रकार से हीट सिंक हीट इंजन का सबसे ठंडा तापमान वाला पार्ट होता है, इसका तापमान मिनिमम होता है। देखिए, जो हीट सोर्स से ली जाती है उसे वर्क में चेंज किया जाता है और उसके बाद में बाकी बची हीट को वापस से सिंक में लौटा दिया जाता है। हमने यहाँ पर हीट सोर्स से क्यू एच हीट जो है ली है और हीट सिंक को क्यू एल एनर्जी या हीट लौटाई है, यानी कि जो हमने वर्क डन किया इस वर्क डन के अंदर हमारे पास में वैल्यू जो होगी वो हीट सोर्स से ली गई ऊष्मा और हीट सिंक को लौटाई गई ऊष्मा, इन दोनों का जो डिफरेंस है वही हमारे पास में वर्क डन के इक्वल। चलते हैं और बात करते हैं पार्ट ऑफ कार्नोट इंजन की। तो देखिए दोस्तों, जिस तरीके से हमने बताया कि हीट इंजन के चार पार्ट होते हैं, उसी प्रकार से कार्नो इंजन के भी चार ही पार्ट होते हैं। लेकिन कौन से पार्ट ऐसे हैं जो इसे एक आइडियल इंजन बनाते हैं? तो मेनली जो इसमें होता है वो है वर्किंग सब्सटेंस। तो हीट इंजन के अंदर हम कुछ भी वर्किंग सब्सटेंस काम में ले सकते हैं जो हमारे पास में एटमॉस्फेयर में मौजूद होता है। लेकिन कार्नो ने, सादी कार्नो ने अपने कार्नोट इंजन में आइडियल गैस को as a working substance use में लिया, क्योंकि वो उनकी एक कल्पना थी। तो इस प्रकार से कार्नो का ये इंजन एक आदर्श गैस इंजन बन जाता है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं, देखिए दोस्तों, हम यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारे पास में ऊष्मा स्रोत का तापमान यहाँ पर टी वन केल्विन है, हमारे पास में ऊष्मा सिंक का तापमान यहाँ पर टी टू केल्विन है और कार्यकारी पदार्थ हमारे पास में आदर्श गैस यहाँ पर सिलेंडर के अंदर भरी हुई है। ये हमारे पास में पिस्टन है जिसे हम अपनी इच्छा अनुसार ऊपर नीचे कर सकते हैं। और इस पिस्टन या सिलेंडर और पिस्टन दोनों की जो दीवारें हैं वो आपस में ऊष्मा से कुचालक है, ऊष्मा की कुचालक है। सिर्फ नीचे वाला जो पार्ट है वही ऊष्मा का सुचालक है। ये हमारे पास में कुचालक स्टैंड है जिसका ऊपरी सतह यह जो पार्ट है ये ऊष्मा की कुचालक होती है। इसी यही यही पार्ट इसे एक कुचालक स्टैंड बनाता। तो अब हम आगे चलते हैं। तो हमारे जो कार्नोट इंजन है वो एक प्रकार का साइक्लिक प्रोसेस होता है और इस साइक्लिक प्रोसेस के अंदर मेनली चार प्रोसेस होती है। पहली प्रोसेस है हमारे पास में है आइसोथर्मल एक्सपेंशन। पहली प्रोसेस जो है हमारी वो है आइसोथर्मल एक्सपेंशन। तो देखिए, जैसा कि नाम से पता चल रहा है, इस प्रोसेस के अंदर टेम्परेचर में परिवर्तन नहीं होता है और वॉल्यूम में चेंज होता है, यानी कि वॉल्यूम क्या होता है, इंक्रीज हो जाता है, एक्सपेंड हो जाता है, इसीलिए इसका नाम दिया गया है आइसोथर्मल एक्सपेंशन। दूसरी प्रोसेस में एडियाबेटिक एक्सपेंशन इसका नाम है। यहाँ पर नाम से पता चल रहा है कि ये एक प्रकार का ऐसा प्रोसेस है जिसके अंदर हीट का चेंज नहीं होता है, बट एक्सपेंशन है, इसलिए वॉल्यूम का चेंज यहाँ पर होगा, यानी कि वॉल्यूम यहाँ पर इंक्रीज हो जाएगा। इसी तरीके से हम थर्ड और फोर्थ को भी देख सकते हैं। थर्ड हमारे पास में है आइसोथर्मल कंप्रेशन, यानी कि यहाँ यह भी एक तरीके से इस प्रकार का प्रोसेस होगा कि इसके अंदर भी तापमान के अंदर भी कोई परिवर्तन नहीं होगा, परंतु यहाँ पर वॉल्यूम के अंदर कमी आएगी, यानी D V is equal to यहाँ पर नेगेटिव होगा और less than less than zero होगा या फिर जीरो के बराबर नहीं होगा। अगला प्रोसेस हमारे पास में है adiabatic compression. Then adiabatic compression नाम से पता चल रहा है, यहाँ पर भी हीट का जो है चेंजेस नहीं आएंगे और यानी कि यहाँ पर भी वॉल्यूम के अंदर में कमी आएगी, यानी कि वॉल्यूम जो है वो इसका चेंज जीरो के इक्वल नहीं होगा। देखिए दोस्तों, जैसा कि आप डायग्राम में देख सकते हैं, हमारे पास में यहाँ पर चार प्रकार की प्रोसेस है। समतापी प्रसार जो कि ए टू बी के बीच में हो रहा है, रुद्धोष्म प्रसार जो कि बी टू सी के बीच में हो रहा है, समतापी संपीड़न जो कि सी और डी के बीच में हो रहा है, और रुद्धोष्म संपीड़न जो कि डी और ए के बीच में हो रहा है। दोस्तों, समतापी प्रसार के लिए सर्वप्रथम हम सिलेंडर को ऊष्मा स्रोत पर रखते हैं, जिससे कार्यकारी पदार्थ का ताप ऊष्मा स्रोत के ताप के बराबर हो जाता है। हम यहाँ पर देख सकते हैं कि ऊष्मा स्रोत का जो तापमान है वो टी वन केल्विन है, इसलिए जो हमारे पास में जो कार्यकारी पदार्थ है उसका तापमान भी टी वन केल्विन हो जाएगा। माना इस ताप पर कार्यकारी पदार्थ का दाब पी ए तथा आयतन वी ए है, तो हमने यहाँ पर शो कर दिया, देखो डायग्राम में पी ए और वी ए। यह कार्यकारी पदार्थ की प्रारंभिक अवस्था कहलाती है। दोस्तों, अब हम पिस्टन पर धीरे-धीरे दाब घटाकर इसे ऊपर की तरफ खिसकने देते हैं। देखिए यहाँ पर ये हमारे पास पिस्टन है, इस पर हम दाब घटाते हैं, यानी कि हम इस पर दाब नहीं लगाते हैं और इसे धीरे-धीरे ऊपर की तरफ समतापी प्रसार होने देते हैं। इससे गैस का समतापी प्रसार होता है और गैस का कुछ पार्ट जो है वो क्यू वन स्रोत जो है हीट यहाँ पर स्रोत से ग्रहण कर और अवस्था बी तक ये पहुँच जाता है, यानी कि ए पॉइंट से हमारे पास में गैस जो है वो बी पॉइंट तक पहुँच जाती है, स्टेट कंप्लीट हो जाती है और इस दौरान वह हीट क्यू वन जो है वो ऊष्मा स्रोत से ले लेता है। अब हम देखते हैं कि ऊष्मा गतिकी के प्रथम नियम से किस प्रकार ऊष्मा गैस द्वारा कार्य किया गया है। तो हम यहाँ पर देख सकते हैं कि हम अगर area A B small B and small A निकाल लेते हैं, फाइंड कर लेते हैं, तो हम क्यू वन या फिर वर्क डन जो यहाँ पर डब्ल्यू वन किया गया है वो कैलकुलेट कर सकते हैं। देखिए, हम जानते हैं यदि गैस का द्रव्यमान एक मोल ले लिया जाए तो टी वन केल्विन ताप पर समतापी प्रक्रम के लिए जब हम आदर्श गैस समीकरण लिखते हैं तो हम कुछ प्रकार इस प्रकार लिखेंगे, P V is equal to R T one. तो यहाँ से हम वैल्यू निकाल सकते हैं पी की, R T one upon V. तो ये वाली वैल्यू हम इंटीग्रेशन में पुट करते हैं और इंटीग्रेशन को सॉल्व करके आसानी से हम यहाँ पर वर्क डन निकाल सकते हैं। हमारा अगला प्रोसेस है एडियाबैटिक एक्सपेंशन, यानी कि रुद्धोष्म प्रसार। इस एक्सपेंशन में हीट में चेंज नहीं होता है, परंतु वॉल्यूम यहाँ पर भी अभी अभी लगातार बढ़ता जा रहा है। देखिए आप इसे डायग्राम में देख सकते हैं, ये रुद्धोष्म प्रसार बी टू सी के बीच में हमें दिखाई दे रहा है। यहाँ पर देखिए प्रेशर पीबी से पीसी किस प्रकार चेंज हो रहा है और वॉल्यूम वीबी से वीसी यहाँ पर किस प्रकार चेंज हो रहा है, इस बारे में हम थोड़ा प्रोसेस पर ध्यान देते हैं। देखिए हमने सिलेंडर को ऊष्मा स्रोत से हटाकर अगर कुचालक स्टैंड पर रखते हैं जिससे कार्यकारी पदार्थ बाह्य परिवेश से पूर्णतः विलगित हो जाता है, उसके पश्चात हम पिस्टन पर धीरे धीरे दाब घटाकर गैस का स्वतः रुद्धोष्म प्रसार होने देते हैं। रुद्धोष्म प्रसार इतना होने देते हैं जिससे कि गैस का ताप घटकर ऊष्मा सिंक के ताप के बराबर टी टू केल्विन हो जाए। यानी कि हम गैस का ताप जो है तब तक घटने देते हैं जब तक कि हमारे पास में उसका ताप ऊष्मा सिंक के तापमान टी टू के बराबर न हो जाए। ऐसा करने पर गैस जो है वो अवस्था सी पर पहुँच जाती है, जहाँ पर दाब पीसी और वीसी है। अब वर्क डन निकालने के लिए हम आदर्श गैस समीकरण काम में लेंगे। पी वी की power gamma is equal to K. यहाँ से वैल्यू हम पी निकालेंगे और उसे इंटीग्रेशन में पुट कर देंगे और इंटीग्रेशन को सोल्व करके हम आसानी से यहाँ पर वर्क डन प्रोसेस टू के लिए निकाल सकते हैं। इसकी जो लास्ट फाइनल वैल्यू आएगी वो हमारे पास में आएगी R T one minus T two upon gamma minus one. यहाँ पर हम देखिए दोस्तों, यहाँ पर हम हमें इंटीग्रेशन के अंदर एक टर्म आएगी हमारे पास है वन माइनस गामा। इसे हमें वन माइनस गामा नहीं रखना है क्योंकि गामा जो होता है वो ऑलवेज ग्रेटर देन वन होता है, इसीलिए इसे हम वन माइनस गामा न रखकर गामा माइनस वन नीचे की तरफ पुट रखेंगे, जिससे हमारी वैल्यू नेगेटिव नहीं होगी। देखिए इसका क्या कारण है कि गामा हमेशा पॉजिटिव होता है। तो देखिए गामा जो है उसकी वैल्यू हमारे पास में होती है C P upon C V, और आप सभी को मालूम है कि C P upon C V एक वन से बड़ी वैल्यू है। क्यों बड़ी वैल्यू है? तो देखिए C P is equal to होता है हमारे पास में सी वी प्लस आर. तो यहाँ से आप साफ देख सकते हैं कि सी पी जो है वो सी वी में आर ऐड करने पर हमें मिलता है, यानी कि सी पी जो है वो आपका सी वी से बड़ा है, यानी कि C P upon C V भी वन से बड़ा होगा। इसी वजह से गामा की वैल्यू वन से बड़ी होती है और इसे हम वन माइनस गामा नहीं लिखते हैं, गामा माइनस वन ही इसे लिखा जाता है। तो इस प्रकार से हमारे तो अब हम चलते हैं हमारे थर्ड प्रोसेस पर, जिसका नाम है आइसोथर्मल कंप्रेशन। तो देखिए दोस्तों, हम यहाँ पर देख सकते हैं कि आइसोथर्मल कंप्रेशन को यानी कि समतापी संपीड़न को हम पॉइंट सी और डी के बीच में देख रहे हैं। तो देखिए किस तरीके से हम इसे पूरा करते हैं। तो देखिए जिस सिलेंडर को हमने कुचालक स्टैंड पर रखा था और तब तक रखा था जब तक कि उसका तापमान ऊष्मा सिंक के तापमान टी टू केल्विन के बराबर न हो जाए, अब उस सिलेंडर को उठाकर कुचालक स्टैंड से उसे उठाकर हम ऊष्मा सिंक पर रख देते हैं, जहाँ पर पहले ही उसका तापमान ऊष्मा सिंक के बराबर है। और अब धीरे धीरे गैस को पिस्टन द्वारा इतना संपीड़ित किया जाता है कि गैस का तापमान टी टू केल्विन पर ही रहे और अवस्था डी पर पहुँच जाए, यानी स्टेट चेंज हो जाए परंतु तापमान जो पहले टी टू केल्विन था वही बना रहे। माना यह अवस्था हमें जो है उस समय हमें गैस का दाब पी डी और आयतन वी डी पहुँच जाता है। इस समतापी संपीड़न को हम वक्र सी डी द्वारा पहचान सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि समतापी संपीड़न वक्र सी डी द्वारा यहाँ पर दिखाया गया है। तो देखिए इस संपीड़न में ताप नियत होने के कारण गैस की आंतरिक ऊर्जा में परिवर्तन शून्य होता है, जिसके कारण संपीड़न के समय गैस से ऊष्मा Q2 निष्कासित होती है और हम इस Q2 ऊष्मा को इस प्रोसेस के अंदर किए गए वर्क डन के इक्वल यहाँ पर आसानी से निकाल सकते हैं। क्योंकि हम जानते हैं कि हमारे पास में चेंज इन इंटरनल एनर्जी जो होती है वो हमारे पास में होता है change in heat and change in work done. तो अगर इंटरनल एनर्जी की वैल्यू हमारे पास में यहाँ पर ज़ीरो है तो हमारे पास में चेंज इन हीट जो है वो वर्क डन के इक्वल हो जाएगा। तो इस तरीके से यहाँ पर निष्कासित की गई ऊष्मा Q2 जो है वर्क डन Q3 के इक्वल होगी। देखिए दोस्तों, आगे की प्रोसेस में हमारे पास में जो वर्क डन है उसे हम आसानी से समतापीय प्रसार के जैसे हम सॉल्व कर सकते हैं। सिंपल हमें P की वैल्यू निकालनी है, यहाँ पर एन आर टी अपॉन we उसे इंटीग्रेशन में पुट करना है और वर्क डन के लिए हम इसमें वैल्यू पुट करके इस वैल्यू को निकाल सकते हैं। मैं रुद्धोष्म संपीड़न यानी कि एडियाबैटिक कंप्रेशन, जिसे हम पॉइंट डी और ए के बीच में देख सकते हैं। देखिए डी और ए के बीच में हमारे पास में रुद्धोष्म संपीड़न हमें दिखाई दे रहा है। तो देखिए किस तरीके से रुद्धोष्म संपीड़न यहाँ पर पूरा किया जाता है, समझते हैं। देखिए हम सिलेंडर को ऊष्मा सिंक से हटाकर कुचालक स्टैंड पर रखते हैं और पिस्टन द्वारा गैस को इतना संपीड़ित करते हैं कि वह अपनी प्रारंभिक अवस्था P A V A T one पर पहुंच जाए। इन संपीड़न को हम वक्र डी ए द्वारा दिखा रहे हैं यहाँ पर। इस स्थिति में कार्यकारी पदार्थ गैस बाह्य वातावरण से विलग होने के कारण इसका संपीड़न रुद्धोष्म होता है। देखिए अब इसमें रुद्धोष्म संपीड़न में किए गए कार्य को हम निकाल रहे हैं यहाँ पर, इसे डब्ल्यू फोर से डिनोट किया गया है। तो रुद्धोष्म संपीड़न के लिए अवस्था समीकरण हम काम में लेंगे, पी वी की power gamma is equal to K. रुद्धोष्म प्रक्रम के लिए हम यही समीकरण काम में लेंगे और वैल्यू हम फॉर्मूला में पुट करके इंटीग्रेशन की वैल्यू निकालेंगे तो हमें डब्ल्यू फोर की वैल्यू मिलेगी R T two one minus T one upon gamma minus one. तो देखिए यहाँ भी हमने पहले जैसे किया था वन माइनस गामा हमें नहीं लेकर नहीं चलना है, हमें लेना है यहाँ पर गामा माइनस वन, कारण क्योंकि गामा जो है हमारे पास में एक से यहाँ पर बड़ी वैल्यू है। आइए दोस्तों अब हम नेट वर्क डन निकालते हैं जो हमने कार्नो इंजन में किया है। उसका नेट वर्क डन निकालने के लिए हम चारों प्रोसेस में हमारे द्वारा निकाले गए वर्क डन को सिंपली ऐड कर देते हैं। चूँकि कार्य एक अदिश राशि होती है इसलिए हम सिंपल नंबर्स की तरह इन्हें ऐड कर सकते हैं। तो देखिए चारों वर्क डन को जब हम ऐड करते हैं तो हमें फाइनली वैल्यू मिलती है ये वाली वैल्यू, देख रहे हैं आप सभी लोग, मैंने इसे मार्क कर दिया, ठीक है। अब देखिए इस वैल्यू में आपको दिखाई दे रहा होगा यहाँ पर कि V B upon V A यहाँ पर हमें लॉग के अंदर दिखाई दे रहा है और यहाँ पर हमें लॉग के अंदर दिखाई दे रहा है V C upon V D. तो देखिए इन दोनों में रिलेशन होता है, ये रिलेशन हम निकालेंगे जिससे हमारे फॉर्मूला जो है वो और भी ईजी हो जाएगा। तो देखिए बिंदु बी व सी पी वी आरेख में एक ही रुद्धोष्म वक्र पर स्थित है। तो यहाँ से हम देख सकते हैं कि जो हमारे पास में हमारा फॉर्मूला था पी वी की power gamma is equal to K, इसको देखते हुए हम यहाँ पर पी की वैल्यू जो है टी की फॉर्म में निकालेंगे। पी को हम टी की फॉर्म में चेंज करेंगे तो देखिए वो कैसे करेंगे, हम जानते हैं P V is equal to N R T होता है आदर्श गैस समीकरण, क्योंकि हमारे पास में यहाँ पर वर्किंग सब्सटेंस आदर्श गैस ही है। तो यहाँ पर हम पी को आर टी की फॉर्म में निकालेंगे, यानी कि N R T upon V, ये वैल्यू हम यहाँ पर पुट करेंगे। तो इस प्रकार से हम पहले पॉइंट बी पर और उसके बाद में पॉइंट जो है डी पर हम इस इक्वेशन को गेन करेंगे। ये दोनों इक्वेशन हम गेन करेंगे और उन दोनों इक्वेशन को जब हम इक्वल करेंगे तो हमें वैल्यू मिलेगी, ये वाली वैल्यू हमें इस तरीके से मिलेगी। यानी कि हम जब इस वैल्यू को यहाँ पर पुट करेंगे दोबारा से इस फॉर्मूले में तो हमारी जो इक्वेशन है वो सिंप्लीफाई होकर हमें मिल जाएगी W is equal to R T one minus T two and log base E V B V B upon V A. और इसके साथ ही आप देखोगे यहाँ पर जब हमने सभी प्रकार के वर्क डन को ऐड किया तो यहाँ पर आप देख रहे हो कि ये वाली जो वैल्यू है, ये डब्ल्यू, ये हमारे पास में डब्ल्यू वन है और ये वाली जो वैल्यू है हमारे पास में ये डब्ल्यू थ्री है। और हम ये जानते हैं कि डब्ल्यू वन जो है वो हमारे पास में क्यू वन के इक्वल है और डब्ल्यू टू जो डब्ल्यू थ्री जो हमारे पास में है वो क्यू टू के इक्वल है। यानी कि ये वाला वर्क डन जो हमारे पास में वो simply Q one minus Q two के इक्वल हमें दिखाई पड़ रहा है। तो हमारा जो नेट वर्क डन है वो हमारे पास में हो जाएगा W is equal to Q one minus Q two. अब हम ही कार्नो इंजन के लिए एफिशिएंसी यानी दक्षता की वैल्यू निकालते हैं। तो देखिए किसी भी हीट इंजन के लिए दक्षता का हमारे पास फॉर्मूला जो होता है वो होता है वर्क डन और ऊष्मा स्रोत से ली गई ऊष्मा का अनुपात, यानी कि eta is equal to work done upon ली गई ऊष्मा, ये वैल्यू हमारे पास में दक्षता के बराबर होती है। तो देखिए दोस्तों, हम जानते हैं W is equal to, हमने पीछे वाली जो हमारे पास में स्लाइड थी उसमें हमने देखा कि W is equal to Q one minus Q two हमें मिला। ये वाली वैल्यू अगर हम फॉर्मूले में पुट करते हैं तो हमारे पास में दक्षता का जो फॉर्मूला बनेगा वो बनेगा eta is equal to Q one minus Q two divided by Q one, यानी कि हमारे पास में जो दक्षता की वैल्यू हमें मिली one minus Q two upon Q one. तो ये हमारे पास में दक्षता हो गई हीट की फॉर्म में। देखिए दोस्तों, जो वर्क डन हमने निकाला, अगर हम वो वाली वैल्यू यहाँ पर पुट करते हैं फॉर्मूले में तो हमें दक्षता टेम्परेचर की फॉर्म में मिलती है। तो देखिए आप यहाँ पर देख रहे हैं कि मैंने नेट वर्क डन की वैल्यू पुट कर दी डब्लू, और क्यू वन की वैल्यू मैंने जो कि डब्लू वन है वो यहाँ पर मैंने पुट कर दी। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि सारी वैल्यूज़ कैंसिल आउट हो रही है आपस में एक दूसरे से। Simply T one minus T two upon T one यहाँ पर वैल्यू रिमेनिंग रह रही है। तो फॉर्मूला हमारे पास में बन जाएगा नीटा का, eta is equal to one minus T two upon T one. तो देखिए आप यहाँ पर देख सकते हैं कि टी टू और टी वन दोनों ही ऊष्मा आपके पास में सिंक और ऊष्मा स्रोत के तापमान है, यानी कि आपके पास में जो कार्नो इंजन है उसकी दक्षता ऊष्मा सिंक के तापमान और ऊष्मा स्रोत के तापमान पर ही डिपेंड करती है और किसी वैल्यू पर डिपेंड नहीं करती है। टी टू यहाँ पर ऊष्मा सिंक का तापमान है और टी टू यहाँ पर ऊष्मा स्रोत का तापमान है। देखिए अब हमें कार्नो इंजन की स्टडी कर ली है तो इससे हमें जो रिजल्ट मिलते हैं उन पर हम ध्यान देते हैं कि कौन-कौन से रिजल्ट हमें मिलते हैं। देखिए एफिशिएंसी ऑफ कार्नोट इंजन, देखिए दोस्तों efficiency of Carnot engine depend only on temperature of sink and source, not on nature of working substance. तो देखें जैसा कि आप देख चुके हैं कि आपके पास में जो कार्नो इंजन की एफिशिएंसी है यानी कि दक्षता है उसकी वैल्यू आपको क्या मिलती है, one minus T two upon T one, यानी कि सिर्फ तापमान पे डिपेंड करती है, न कि वर्किंग सब्सटेंस के नेचर पर। दूसरा पॉइंट है efficiency of Carnot engine increases as well as temperature difference increases between sink and source. तो देखिए हमारे पास में फॉर्मूला था one minus T two upon T one, अगर हम इसे सॉल्व करते हैं तो हमारे पास ये फॉर्मूला बनता है T one minus T two divided by T one. तो देखिए ये दक्षता के समानुपाती मिलता है, यानी कि हमारे पास में ऊष्मा स्रोत और ऊष्मा सिंक दोनों के तापमान का अंतर अगर बढ़ता है तो कार्नो इंजन की दक्षता की वैल्यू भी बढ़ती है। To increase in efficiency ratio of sink temperature and source temperature should be minimum for hundred percent efficiency engine this value will be zero. देखिए दोस्तों जैसा कि हम जानते हैं कि हमारे फॉर्मूले में T two upon T one value है, तो ये वाली वैल्यू जितनी मिनिमम होगी यानी कि one minus T two upon T one, अगर हम परसेंटेज में इस वैल्यू को निकालते हैं एफिशिएंसी को तो इसे हम मल्टीप्लाई हंड्रेड परसेंट लिखते हैं। तो अगर हमें हंड्रेड परसेंट एफिशिएंट किसी इंजन को प्राप्त करना है तो ये वाली वैल्यू हमारे पास में जीरो आनी चाहिए T two upon T one की। तो T two upon T one की वैल्यू दो ही केस में जीरो आ सकती है, या तो टी टू की वैल्यू जीरो केल्विन हो जाए या फिर टी वन जो है हमारे पास में मैक्सिमम हीट का हमारे पास में स्रोत हो, जो कि हम इन्फाइनाइट यहाँ पर बोल रहे हैं। तो इस प्रकार से किसी आदर्श इंजन के लिए कि वह हंड्रेड परसेंट एफिशिएंट हो, इसके लिए ज़रूरी है कि ऊष्मा सिंक का तापमान यानी कि T two kelvin, T two value जो है वो हमारे पास में जीरो केल्विन हो और ऊष्मा स्रोत का तापमान जो है वो हमारे पास में अनंत हो जाए। तो इन्हीं दो कंडीशन पर हम किसी ऊष्मा इंजन के जो है हंड्रेड परसेंट एफिशिएंट होने के बारे में कह सकते हैं। देखिए टी टू जो हमारे पास में जीरो केल्विन फिर भी पॉसिबल है, लेकिन T one is equal to infinite ये वैल्यू हमारे पास में पॉसिबल नहीं है। इसीलिए किसी भी इंजन के लिए कि वह 100 परसेंट एफिशिएंट हो, यानी कि ऊष्मा स्रोत से ली गई पूरी की पूरी ऊष्मा को वह कार्य में परिवर्तित कर दे, ऐसा संभव नहीं है। तो सादी कार्नो ने अपने सैद्धांतिक इंजन के अध्ययन से हमें यही समझाने की कोशिश की है कि ऐसा कोई भी इंजन बनाना संभव नहीं है जिससे कि हम 100 परसेंट वर्क डन करवा सकें।